दोस्तों गाला कोईन के अंदर एक असेंडिंग ट्रेंगल बुनता है हमें दिख रहा है वहीं दूसरी और बिटकोईन के अंदर डबल बॉटम की फॉर्मेशन हो चुकी है दोनों के अंदर ब्रेकाउट कब आएगा कब एंट्री लेनी है सब यहां पर समझेंगे साथी और उन सारे औल कोईज के बनुमें बात करेंगे जो आप सवाल लगतार पूछो कमेंट के अंदर बागी कोई सवाल रह जाता है आपका तो इस वीडियो के अंदर पूछ सकते हो आने वाली अग्डी वीडियो के अंदर मैं आपका सवाल वह भी कवर कर लूँगा अब वीडियो को स्टार्ट करें गाला कोईन के अप्डेट के साथ तो यहां पर आप देख सकते हो एक असंडिंग ट्रेंगल की फॉर्मिशन हो रही है क्योंकि बिट्कोईन के अंदर भी अच्छी रिकर भी आई है और बागी अल्ट कोई भी अच्छा रिक वर यहां पर क करें अब यहां पर अगर यह असंडिंग ट्रेंगल उपर की साइट करता है डाइट मींस की 0.02281 की उपर अगर एक फॉरर गंडल को लिंग हमें देखने को मिलती है तो यहां पर हम एक एंट्री बना सकते हैं जहां पर हमाला ट्रागेट और्मोस्ट 18 से लेके 14 पसेंट का यहां तक पर इस फॉर्ट आपको लगता यहां पर अच्छा इंदर वहां पर यहां पर यहां पर यहां पर रहेगा विश्ट आपकी तॉटली आपके उपर डिपेंड करता है लेना लेना because volume अभी हमें ज़्यादा देखने को ने मिल रही है volume लो है आप वहीं डूसरी और अगर आप गाला कोईन का daily chart देखते हो तो daily chart के साब से बहुत important support level की उपर है गाला कोईन का price जहां से last time एक बहुत बड़ी rally हमें देखने को बिलिती starting में फरवरी के वहीं पर गिर के दुबार से price आ चुका है अब बहुत आप चांसे से कि यहां पर बड़ा jump नहीं भी आता तो एक छोटी recovery तो हमें देखने को बिले at least 15% यहां से jump लेना चाहिए price को अगर bitcoin यहां से crash नहीं करता है now next update लें अगर हम bitcoin का क्योंकि all over cheat है तो वहीं से चल नहीं है तो bitcoin का four hour chart आप देख सकतो यहां पर double bottom की formation ज़रूर हुई है लेकिन यह जो level है जो last time आप देख सकतो एक heavy support रहा था अब यह heavy resistance बन चुका है which is around $58,500 का level यह जब तक यहां पर break नहीं होता आप देख सकतो volume में आपको low लेखने को मिलेंगी and market जबूर उपर जा रही है लेकिन volume low है that means की अभी market के अंदर confirmation नहीं है कि हम buying करने जाएं और market यहां से एक अच्छा pump देगी and that's why मैं यह चीज़ बोलूँगा अगर आपको short trade लेना हो तो यहां पर proper direction आए तो short के लिए आप जा सकते हो उपर stop house लाके and वहीं दूसरी और अगर आपको buying की trade लेनी है तो wait करो कि यहां पर $58,500 के उपर एक बास 4 hour candle closing हो जाए उसके बाद हमरे पास एक अच्छी confirmation आयागी long की या फिर buy की trade लेने की क्योंकि यह जो double bottom formation हो रखी है यह भी यहां पर breakout हो जाएगा साथ ही साथ अगर आप यहां पर double return को देखता है तो double return भी यहां play out होता हमें दिख जाएगा तो फिलाल के लिए all over यहीं चीज़ है कि अगर 4 hour candle एक बार इस slavery के उपर close हो गई हमें देखने को मिलेगी उससे पहले तक जो भी पंप साएंगे वह यहां से रिजेक्शन लेते हैं हो सकता है 60,000 डॉलर तक का पंप है और एक और बड़ा फॉल देखने को मिल जाए तो ट्रेंड लाइन के breakout का वेट करना अगर रियल पंप आपको चाहिए तो डेली के लिए बिटकोइन यहां से बड़ता हमें देख सकता है जैसे सिमिलर यहां पर बड़ा था उसी टाइप से यहां पर आगी बिटकोइन का वीकली चाहर्ट आप यहां पर देखी सकते हो जो वीकली गंडल क्लोजिंग है वह 60,000 डॉलर के नीचे पर होगी उसके बाद एक पंप हमें देखने को मिलेगा 60,000 डॉलर के अरिये तक फिर वहां से हमें एक डेक्शन देखने को मिलेगा पंप की बाद मैं इसलिए कर रहा हूं क्यूंकि यूएस का CPI डाटा निकले के आना हमाला है कुछ दिन के अंदर अगर आप डाटा उठा है वो बस यह ही है कि जर्मन गौर्वर्मेंट के बस अभी टू ब्लियंद वाट्स ओ बिट्कुईन ओलेडी हैं अगर वो यह भी सेल आफ परते हैं तो यहां पे और बड़ा फॉल हमें देखने को नहीं मिल जाए ना नेक्स बात करें आप लोग कोशन के बारे में जो आप सब्सक्राइब को देख सकते हो समय पे 22 परसेंट ही सप्लाई हां पर आई इस कोईन के देखने को मिला है जब जब इसकी सप्लाई आएगी सब्सक्राइशन के अंदर मांके अच्छी नहीं होगी तो यह नॉर्मल मार्केट से जादा फॉल करता हूं मैं देखेगा अब यह बहुता लॉस में हो यहां पर साल करके भी कोई फायदा नहीं है बट अगर आप 10-20 पसेंट 40 पसेंट लॉस में हो तो मैं कहुंगो अपने जो पॉर्टल कोई है उनको आप इथिरियम में या किसी और अच्छे प्रटेक्ट में कर सकते हो तक कि वहां पर आपको फास्ट र रहली देखने को मिल सकती है अच्छा प्रेकाउट आया था प्रिवेस हाई भी ब्रेक कर दिया है तो यहां पर जाओ तो एक बना सकते हो टार्गेट आपको यहां पर 1.4 डॉलर कर रह सकता है ठीक है उसकी बार नेक्स कुछ नहीं ता मारिया को लेकि जो अपने बॉटम ल सकता है अगर बिटकोइन स्टेबिलाइज नहीं होता या बिटकोइन ऊपर एक सरी ब्रेकाउट नहीं करता है जो कि बागी अल्ट के मुकाबले हमें ज्यादा बुलिश देखने को मिल रहा है लिवर कोईन के इंदर एक बाइंग यहां पर बनाई जा सकती है जो सकतो यहां तक प्राइज आया तो एक अच्छा वाया आपको मिल जाएगा आप देख सकतो प्रिवियस टाइम में यह बहुत अच्छा सपोर्ट रहा है यहां से बहुत अच्छी रैली हमें देखने को मिलिए अगर आपको फ्रिवी एंट्री रही है वैन्री कोईन के अंद सब्सक्राइब अगर बिटकोईन करता है तो यह भी इस लेवल को यहां ब्रेक कर देगा यहां ना उसके बाद नेक्स को लेकर जो बहुत बुबवितरीके से वाल करा था और जब तक एवो कौईन के दना 0.516 के ओपर यहां पर डेली के नहीं हो जाती इसके अंदर बाइं करना रिस्की रहेगा कभी भी डिटक्शन लेके फॉल करता है वहां में डिख सकता है अगर बिटकोईन कितना हरका सा भी फॉल आ गया तो उसके बाद WIF को लेके कुशन था अभी करेंटली एक रेंज मूमेंट यह कर रहा है 2.3171 के उपर जब केंडल क्लोजिंग होगी त तो यहां से एक रियल रिकवरी हमें देखने को मिल सकती है सागा के अंदर उससे बहले तक तो फिलाल तो एक प्रॉपर रिजेक्शन ही हम यहां से देखने को मिल रहा है इंद लास्त बात करें अगर हम इथ्रियम के बारे में तो एक अच्छी रिकवरी हमें इथ्रियम से देखने को मिलिए ओल्मोस्ट एक डवल बॉटम फॉर्मेशन यहां पर हो रही है इथ्रियम का एटीएप भी जल्ली हमें ट्रेड होता हुआ दिखने वाला नया कर सकते हो और आप शॉर्ट टाम होल्डर हो बागी मैं परसनली सोलाना को होल्ड करूंगा विकॉस मुझे लगता है अगर यह ट्रेंड लाइन का ब्रेक आउट आया तो अगर बिटकोईन यहां तक आता है तक यहां पर चोटा सा रिएक्शन भी लेता हाँ देख जाता है तो बिटकोईन के अंदर अगर आप करेंटली जो केंडल बन रही है वह भी देखो के तो वह बुलिश नहीं है और एक बेरिश केंडल यहां फॉर्मेशन होई है बागी देखते हैं 58,500 डॉलर को उपर की रेक आउट करेगा तो ही बुलिश मना जाएगा और बागी बागी बागी जो भी ट्रेट्स आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताईगे वह सारी ट्रेट्स को लेने के लिए मैं यूज करता हूँ बिंग एक्स क्रिप्टो एक्षेंज का यहां पर काफी अच्छे से लिमिट बावडर भी फिल हो जाता है और फूचर टेडिंग का ऑप